आईए देखते अपना example 12 ठीक है क्या बोल रहे हैं वो आपसे question को read कीजिए let a is equal to 2,4,6,8 and b is equal to 6,8,10,12 अब वो आपसे क्या कह रहे है find a union b तो बड़ा ही simple सा है question जब आप लिखेंगे exam में तो बड़ा आपको पहले पूरा question को note down करना है ठीक है मतलब जो चीज गिवन है वो exam की बात कर रहा हूं ठीक है अभी तो आप directly लिख दोगे तो चलेगा एक बार यह लिख लिए अब आपको इनका union बताना है ठीक है union क्या होता है आपको पते है set a और set b के सारे के सारे elements लिखे जाएंगे और जो common है उसको सिर्फ एक बार लिखा जाएगा तो यहाँ पर क्या आजाएगा भी 2 आजाएगा 4 आजाएगा 6 आजाएगा फिर 8 आजाएगा अच्छा देखो 8 दोनों में है यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है तो उसको सिर्फ एक बार लिखा जाएगा फिर आएगा बिटा 10 और last में क्या आएगा बिटा 12 बदाएगे कोई दिक्कत यह हो गया आपका a union b any problem? please note it down